इसराइल और इरान के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है खबर है कि इरान इसराइल पर डारेक्ट अटेक की तयारी कर रहा है और इसके लिए वो तीन देशों के साथ मिलकर कुछ बढ़ा करने वाला है इरान का आदेश इसराइल पर सीधा हमला इस वक्त पूरा इरान इसराइल से भीचन हमला लेने के लिए तड़प रहा है इस वक्त पूरा इरान हमाश चीफ इसमाईल हानिया के हत्या से बौक लाया हुआ है किसी को समझ में नहीं आ रहा कि इसराइल ने इरान की राजधानी तेहरान में हानिया को बेहद सुरक्षित इमारत में कैसे मार दिया पचास साल में ऐसा पहली बार हुआ है कि इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसरेल पर भीशन हमला करने का आदेश दे दिया है जमीन में हानिया का थाभूत अरब में विश्वयुत हमास पॉलिटिकल विंग के चीफ एसमाईल हानिया के हत्या का बदला लेने के लिए इरान उतावला है अब इरान के सुप्रीम लीडर ने IRGC और इरान आर्मी को ओर्डर दिया है कि वो बदले की तैयारी करें नियो यॉक टाइम्स के मुदाबिक इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसरेल पर सीधे अटैक करने का आदेश जारी किया है सुप्रीम लीडर ने हानिया की मौत के बाद ही कहा था कि इसरेल को हमारे महमान को मारने की कीमत चुकानी होगी हत्या के बाद सुप्रीम लीडर के घर इरान के टॉप अधिकारियों की बैठक होई है माना जा रहा है कि इसी बैठक में बदला लेने का फैसला लिया गया है। ताजा खबरों से लग रहा है कि इरान इस्रेल पर एक बड़ा हमला कर सकता है। नियोयॉक टाइम्स ने तीन इरानी अधिकारियों के हवाले से खबर दी है। और दावा किया है कि इरान के सुप्रीम लीडर आयतुला खामनेई ने कहा कि वो हानी की मौत का बड़ा लेंगे और इस्रेल पर सीधा हमला करेंगे। खामनेई ने ये भी कहा कि हानी की हत्या करके अबराद ही यहूदी शासन ने अपनी सजा का आधार तयार कर लिया है। पुजाजात सख्टी रा बराग खुद फराहम साख्ट वखुन खाही औरा कि दर हरीम जम्हुरी असलामी एरान बे शहादत रसीद वजीफे खुद मीदानी यमी माधगरीम लफनेनू माज़ अतकिफा बेबेरूत निश्माइम इयूमी मे को लवर अनकु अरू हरुखी म लखुद लखुद वनामोद मलुकदीम नखुशीम मुल कोल इयूम इसराईल तिकबे मखीर कवद मोद अल कौल तोफ़नूत निगदेनू मे कोल जिराश शह सुप्रीम लीडर आयतुलाख खामनेई के आदेश के बाद से इरान ने इसरेल पर बड़ी जंग की तयारी शुरू कर दी है इसके संकेत साफ साफ दिखने लगे है इरान में एक मस्जिद पर लाल जंडा फैरा दिया गया है इरान के कूम में अतिहासिक जामकरन मस्जिद पर लाल रंग का जंडा फैरा गया है जो युद्ध का संकेत है इरान पहले भी इसरेल पर सीधे अटाक कर चुका है लेकिन तब उसके सभी रॉकेट्स और ड्रोन इसरेल और उसकी अलायंस फोर्सेज ने रोग दिये थे इरान के मिलिटरी कमांडर इसी तरह का इसरेल पर दूसरा हमला करने की तयारी में जुट गए है खबर ये भी है कि मिलिटरी कमांडर हमले के उन तरीकों को तलाश रहे हैं जिनमें आम नागरिकों की जान न जाए इरान इस बार अपने प्रॉक्सी के साथ मिलकर हमले को अंजाम देने की तयारी कर रहा है अगर इसरेल के ओपर सीरिया, इराग, यामन, लेबनान और इरान की और से एक समय में अटैक होता है तो उसके एर डिफेंस को उन्हें रोक पाना मुश्किल होगा जानकार मानते हैं कि सैकनो रोकेट्स में से अगर दो तीन रोकेट इसरेल के एर डिफेंस को भीद कर शेहरों में गरते हैं तो इरान कह सकता है कि उसने हानिया की मौत का बदला ले लिया है इस से पहले भी इरान ने इसरेल से बदला लेने का ऐलान किया था तब 3 जनवरी 2022 को इराणी कुज़ स्वोर्स के शीर्ष कमांडर जन्रल कासम सुलेमानी के हथ्या के बाग जामकरन मस्जिद पर लाल जहंडा लहराया गया था इरानी कमांडर कासिम सुलिमानी को साल 2022 में राश्चोपती टरंप के आदेश पर जान से मार दिया गया था कासिम सुलिमानी इराक में एक अमेरिकी एर स्ट्राइक में मारे गये थे इसी साल 5 जन्वरी को भी मस्जिद पर लाल जंडा लगाया गया था जब कासिम सुलिमानी के मौत की भरसी पर आयो जी तेक कारिकम में जबरदस्ट बम विस्पूट हुआ था जिसमें 80 से ज़ादा इरानी मारे गए थे यानि इरान अब इसरेल से बदला लेने जा रहा है इसमें कोई शक नहीं रह गया है इसरेल ने हमास चीफ खानिया को मार कर एक तीर से चार निशाने लगाए हैं हमास, हिजबॉल्ला, हूथी और इरान इन चारों को इसरेल ने एक साथ चैलेंज किया है कुछ जानकारों का मानना है कि इसरेल चाहता है कि लगबग 10 महीने के घाजा जंग में जिस तरह से हमास का लगबग सफाया किया गया है ठीक उसी तरह से इरान, यमन, सीरिया, लेबनान में मौझूद बाकी दुश्मनों को भी ठीकाने लगा जाए क्योंकि इसरेल जानता है कि दुबारा से अपने दुश्मनों के खिलाब एतनी बड़ी जंग शुरू करना जरा भी आसान नहीं होगा इसी लिए जहां इसरेल ने 30 जुलाई को हेजबुला के नमबर 2 कमांडर फौज शोकर को देरूत में मारा तो वहीं 31 जुलाई को इरान की राजधानी तहरान में हमास चीफ हानिया को मेसा빈ल हमले में बार दिया गया एक रिपूर्ट में चोखाने वाला दावा हुआ है मेडलीस्ट की वेब साइट आमवाज मीडिया ने दापा किया है कि हानिय की हत्या में उनके बॉडिगार्ड के साथ हो सकता है इससे पहले फार्स न्यूज एजंसी ने बताया था कि हानिय उत्तरी तेहरान में इरान इराक युद के रेटायर्ट सैनिकों के लिए बनी एक इमारत में अपने बॉडिगार्ड के साथ ठहरा था ये भी बताया गया कि इरान हानिया की करीबी सुरक्षा टीम पर दोश मढ़ रहा है जिसका अर्थ ये निकाला जा रहा है कि उनके यहां पर ठहरने और दूसरी जानकारी उसके करीबी लोगों ने लीग की है ये शक इसलिए पैदा हो रहा है क्योंकि फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद आतंक्वादी समों का नेता जियाद अल नकला उसी इमारत में एक अलग मंजिल पर रह रहा था लेकिन उन्हें निशाना नहीं बनाया गया सिर्फ इसमाइल हानिया की टार्गेट किलिंग की गई वहीं दूसरी तरफ इस्रेयल के पीम नेतन्याहु ने राश्र के नाम संबोधन में कहा कि इस्रेयल के लिए आने वाले दिन मुश्किल हो सकते हैं हम हर चुनौती का सामना करने के लिए तयार हैं